Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हों और खुश हों। देखिए, आज हम laddu gopal जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress बनाएंगे। आप देख सकते हैं इस ड्रेस का लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है और इस ड्रेस का जो शेप है वो चौकोर शेप का है, यानी कि जैसे हम ड्रेस बनाते हैं वो गोल शेप में होती है, पर आज जो मैंने ये ड्रेस बनाई है वो चौकोर शेप की है। और साथ ही साथ मैंने कान्हा जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी कैप भी बनाई है। इस ड्रेस को और कैप को बनाना बहुत आसान है। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस और कैप बनाना बताया है। पीछे की तरफ से हमने इसको ओपन रखा है, जिससे कि कान्हा जी को बहुत आसानी से हम ड्रेस बनाकर पहना सकते हैं। अगर आप ड्रेस से या वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design winter special dress और कैप बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए हमने देखिए वाइट और पिंक कलर का ऊन ले लिया है। ये दोनों ही ऊन बहुत पतला था, इसीलिए हमने इसको डबल करके यूज़ किया है। और साथ में हमने ये दस नंबर की क्रोशिया ले ली है। तो सबसे पहले हम पिंक कलर का ऊन लेंगे और इस तरीके से हमें एक लूप बना लेना है। अब हमें लूप के अंदर क्रोशिया को डालना है और हुक में ऊन को लेकर लूप में से हम निकाल के लॉक कर लेंगे। फिर देखिए हम क्रोशिया में ऊन को लेंगे और लूप में से निकालेंगे तो ये एक चेन बन गई। फिर से हम क्रोशिया में ऊन को लेकर लूप में से निकालेंगे तो ये दूसरी चेन बन गई। इसी तरीके से हमें टोटल पंद्रह यानी कि फिफ्टीन चेन बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। पंद्रह चेन बनाकर कंप्लीट करने के बाद अब हम दो चेन एक्स्ट्रा बनाएंगे, एक और ये दो। अब देखिए टोटल सत्रह यानी कि सेवनटीन चेन्स हो गई हैं। अब ये जो हमने दो चेन एक्स्ट्रा बनाई उसको छोड़कर तीसरी चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे और हुक में उनको फंसाकर निकालेंगे। तो दो फंदे हो गए क्रोशिया में। अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकाल लेना है। तो ये सिंगल क्रोशिया बन गई। अब इसके बाद वाली चेन में भी हम क्रोशिया को डालेंगे, उनको फंसाकर निकाल लेंगे। दो फंदे हो गए तो क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकालेंगे। इसी तरीके से सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट करनी है। सिंगल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसको पलट लेना है और पलट कर हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तीन चेन बनाई हमने। अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और देखिए यहाँ से हमने तीन चेन बनाई तो इसके बाद वाली चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे, उनको फंसाकर निकालेंगे। तीन फंदे हुए, क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकालेंगे, दो फंदे बचे। अब हम क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालेंगे तो ये डबल क्रोशिया बन गई। फिर से हमें क्रोशिया में उनको लेना है और इसी चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे जहाँ से हमने पहले डबल क्रोशिया बनाई थी। देखिए तीन फंदे हुए, क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकालेंगे, दो फंदे बचे। अब हम क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालेंगे। तो देखिए ये दो डबल क्रोशिया हो गई। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है।
दूसरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब हम कान्हा जी के लिए स्लीव बनाएंगे। तो हमें देखिए पलट कर और तीन चेन बनानी है, एक दो और ये तीन। अब इसके आगे की चार चेन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये एक चेन हो गई, ये दूसरी चेन में से भी हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई, ये तीसरी चेन हो गई और ये चौथी चेन हो गई। तो हमने देखिए शुरू में जो तीन चेन बनाई थी उसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे, फिर उसके आगे की चार चेन में भी हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बनाई, तो टोटल पांच डबल क्रोशिया हो गई हैं। अब हमें छः चेन काउंट करके छोड़ देनी है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन हमने छोड़ दी। सातवीं चेन में हम फिर से देखिए क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकालकर डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये कान्हा जी की एक स्लीव बन गई है। अब देखिए हमने ये जो एक डबल क्रोशिया बनाई है इसके आगे की छः चेन में भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक डबल क्रोशिया हमने पहले से बनाई है, छः डबल क्रोशिया हम और बनाएंगे तो टोटल सात डबल क्रोशिया हो जाएंगी बीच में। बीच में हमने देखिए टोटल सात यानी सेवन डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लिया है। अब हम दूसरी स्लीव बनाएंगे तो हमें फिर से छः चेन काउंट करके छोड़नी है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन हमने छोड़ दी। सातवीं चेन में हम ऐसे डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो अब देखिए कान्हा जी की दूसरी स्लीव भी बन गई है। अब ये जो हमने एक डबल क्रोशिया बनाई है इसके आगे की चार चेन में भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक डबल क्रोशिया पहले से है, चार डबल क्रोशिया हम और बनाएंगे तो टोटल पांच डबल क्रोशिया हो जाएंगी। जैसे कि हमने शुरू में भी पांच डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट की थी, वैसे ही हमें इधर की तरफ से भी पांच डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट करना है। दोनों स्लीव बनाकर कंप्लीट करने के बाद अब हमें ब्लॉक्स बनाने हैं, तो हम इसको पलट लेंगे और तीन चेन बनाएंगे, एक दो और ये तीन, तीन चेन बनाई हमने। अब हमें एक चेन एक्स्ट्रा बनानी है, यानी कि हमने टोटल चार चेन बनाई है। अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और नीचे से एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए ये इस तरीके से ब्लॉक बन जाएगा। फिर हमें एक चेन बनानी है और नीचे से एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में डबल क्रोशिया बना लेनी है, तो ये दूसरा ब्लॉक बन जाएगा। इसी तरीके से ब्लॉक्स बनाते हुए हम ये पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। ब्लॉक्स बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट हो गई है। हमने टोटल आठ ब्लॉक्स बनाए हैं। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। अब हमें घेर बनानी है तो हम इसको पलट कर तीन चेन बनाएंगे, एक दो और ये तीन, तीन चेन बनाई हमने। अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और ये जो पहला ब्लॉक है इसमें से हम पफ बनाएंगे। तो देखिए ऐसे हमें क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकाल के ढीला करना है एक बार। फिर हम क्रोशिया में उनको लेंगे और इसी ब्लॉक में डालकर उनको फंसाकर निकालकर ढीला करेंगे दो बार। फिर से हम क्रोशिया में उनको लेंगे और इसी ब्लॉक में से उनको निकालकर ढीला करेंगे। तो हमने टोटल तीन बार उनको निकाल के ढीला किया। अब हम क्रोशिया में उनको लेंगे और इन सारे फंदों से निकाल लेंगे। फिर एक चेन बनाकर इसको लॉक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये एक पफ बन गया है। बीच में हमें एक चेन एक्स्ट्रा बनानी है, फिर से हम क्रोशिया में उनको लेंगे और ये जो ब्लॉक में से हमने एक पफ बनाया इसी में से हम एक पफ और बनाएंगे। तो देखिए एक बार हमने उनको निकाल के ढीला किया, फिर हम क्रोशिया में उनको लेंगे और उनको निकाल के ढीला करेंगे दो बार। फिर से हम क्रोशिया में उनको लेंगे और एक बार ऊन को निकाल के ढीला करेंगे। तो हमने टोटल तीन बार ऊन को निकाल के ढीला कर लिया। अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर इन सारे फंदों के बीच से निकाल लेना है। फिर एक चेन बनाकर हम इसको लॉक कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने एक ही ब्लॉक में से दो पफ बना के कंप्लीट कर लिए। अब देखिए इसके बाद वाला जो ब्लॉक है इसमें से हमें चार बार डबल क्रोशिया बनानी है। देखिए ये एक डबल क्रोशिया हो गई, फिर ये दो डबल क्रोशिया हो गई, तीन और ये चार। हमने टोटल चार डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर ली। अब हम फिर से क्रोशिया में उनको लेंगे और इसके बाद वाला जो ब्लॉक है इसमें से हमें दो पफ बनाने हैं। तो पहला पफ हम बनाएंगे, देखिए तीन बार हम उनको निकाल के ढीला करेंगे, क्रोशिया में उनको लेकर सारे फंदों से निकाल कर एक चेन बनाकर लॉक कर लेंगे। फिर हमें एक चेन एक्स्ट्रा बनानी है और क्रोशिया में उनको लेकर इसी में से एक पफ और बनाना है। तो तीन बार हम उनको निकाल कर इसमें से ढीला कर लेंगे। तीन बार हमने उनको निकाला, क्रोशिया में उनको लेकर सारे फंदों से हम ऐसे निकाल कर एक चेन बनाकर लॉक कर लेंगे। तो देखिए ये इस तरीके से बन गया। अब फिर से हमें इसके बाद वाले ब्लॉक में से चार बार डबल क्रोशिया बनानी है। एक, ये देखिए दो, ये तीन और ये चार। फिर इसके बाद वाला जो ब्लॉक है इसमें से हम दो पफ बनाएंगे और उसके बाद वाले ब्लॉक में हम चार बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही ये बचे हुए जो चार ब्लॉक्स हैं इनको भी हमें कंप्लीट कर लेना है बिन के। पूरी लाइन बनाकर कंप्लीट करने के बाद अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है यहाँ पर हमें ये वाइट कलर का ऊन ज्वाइंट करना है। तो देखिए ये जो एक फंदा है इसमें से हम ये वाइट कलर का ऊन ऐसे निकाल लेंगे और नॉट लगाकर हमें इसको यहीं पे ज्वाइंट कर लेना है। अब जहाँ से हमने ऊन ज्वाइंट किया उसी चेन में हम क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर निकाल लेंगे। अब देखिए हमने दो पफ बनाया था तो पफ के बीच में ये जो एक चेन की गैपिंग दी थी इसमें से हमें फिर से दो पफ बनाना है। तो ये एक पफ पहले हम बना लेंगे। तीन बार हमें ऊन को इसमें से निकाल के ढीला करना है। एक पफ बना, बीच में हमें दो चेन की गैपिंग देनी है। क्रोशिया में उनको हम लेंगे और इसी में से अब एक पफ और बना लेंगे। अब दूसरी लाइन में हमें ये ध्यान रखना है कि पफ के बीच में पहली लाइन में हमने एक चेन की गैपिंग दी थी और दूसरी लाइन में हमने दो चेन की गैपिंग दी है। अब हमें क्या करना है, क्रोशिया में हम उनको लेंगे और तो देखिए ये एक पफ है, इसके बाद चार डबल क्रोशिया बनाई है हमने। तो इसके बीच में ये जो गैपिंग है इसमें से हमें पहले दो डबल क्रोशिया बनानी है। तो ये एक डबल क्रोशिया हो गई। अब इस गैपिंग में से ही एक डबल क्रोशिया हम और बनाएंगे। दो डबल क्रोशिया हो गई, क्रोशिया में उनको लेंगे और ये जो चार डबल क्रोशिया है अब इसमें से भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे।
देखिए ये तीसरी डबल क्रोशिया है और ये चौथी डबल क्रोशिया है। इतना कंप्लीट करने के बाद अब देखिए इधर की तरफ से ये जो पफ है और डबल क्रोशिया, इसके बीच की जो जगह है इसमें से भी हमें दो डबल क्रोशिया बनानी है, एक और ये दो। तो देखिए अब दूसरी लाइन में हमने दोनों तरफ से ये दो दो डबल क्रोशिया बढ़ा दी है। अब हमें फिर से क्रोशिया में उनको लेना है और ये जो पफ बनाया है हमने इसके बीच से हम एक पफ बनाएंगे। देखिए ये एक पफ बना। अब बीच में हम दो चेन की गैपिंग देंगे, क्रोशिया में ऊन को लेकर इसी में से एक पफ और बना लेंगे। तो पफ बना के कंप्लीट करने के बाद क्रोशिया में उनको हम लेंगे और ये हमने जो चार डबल क्रोशिया बनाई है तो और पफ के और चार डबल क्रोशिया के बीच में ये जो गैपिंग है यहाँ से हमें दो डबल क्रोशिया पहले बनानी है। तो ये एक डबल क्रोशिया हो गई और ये दूसरी डबल क्रोशिया हो गई। अब ये जो चार डबल क्रोशिया हमने बनाई इसमें से भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे हर एक चेन में से। देखिए तीन और ये चार, चार डबल क्रोशिया बीच में कंप्लीट कर ली हमने और दो डबल क्रोशिया इधर की तरफ एक्स्ट्रा बनाई थी। अब ये जो देखिए डबल क्रोशिया और पफ के बीच में जो गैपिंग है इसमें से भी हमें डबल क्रोशिया दो बना लेनी है। तो ये एक और ये दो। तो अब इसका लुक कुछ ऐसे आएगा। इसी तरीके से डिजाइन बनाते हुए हम ये पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। दूसरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब देखिए घेर का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हमें इसको फिर से पलट लेना है। पहले हम तीन चेन बना लेंगे, एक दो और ये तीन, तीन चेन बनाई हमने। अब ये जो पफ बना हुआ है इसमें से हम दो पफ बना लेंगे। तो पहला पफ बना लेंगे हम यहाँ पे। पफ बनाने के बाद अब हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो और ये तीन। देखिए पहली लाइन में हमने एक चेन बनाई बीच में, दूसरी लाइन में हमने पफ के बीच में दो चेन बनाई, अब तीसरी लाइन में हमें पफ के बीच में तीन चेन बनानी है और हम यहाँ पे दूसरा पफ बना लेंगे। ऐसे देखिए तीन बार ऊन को ढीला करके इसमें से निकालेंगे और ऐसे चेन बना के लॉक कर लेंगे। फिर हम क्रोशिया में ऊन को लेंगे और ये पफ के बाद जो गैपिंग है, पफ और डबल क्रोशिया के बीच में देखिए ये जो थोड़ी सी गैपिंग है इसमें से हम दो एक्स्ट्रा डबल क्रोशिया बनाएंगे। हमें ध्यान रखना है कि हमें हर लाइन में ये जो डबल क्रोशिया है उसके पहले दो एक्स्ट्रा डबल क्रोशिया बनानी है और पूरी डबल क्रोशिया बनाने के बाद भी दो एक्स्ट्रा डबल क्रोशिया बनानी है। तो दो एक्स्ट्रा डबल क्रोशिया हमने यहाँ से बना ली। अब जितनी भी डबल क्रोशिया बनी हुई हैं हमें उसमें से एक एक बार डबल क्रोशिया पहले बना के कंप्लीट कर लेनी है। इस तरीके से हम हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए देखिए इसको कंप्लीट करते जाएंगे।
ऐसे बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही आसान सी डिज़ाइन बनाकर आप कान्हा जी को देखिए पहना सकते हैं और इसका लुक भी बहुत खूबसूरत लगेगा कंप्लीट होने पे। जितनी डबल क्रोशिया थी हमने हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बना ली। अब हमें फिर से क्रोशिया में उनको लेना है और पफ और डबल क्रोशिया के बीच में ये जो गैपिंग है इसमें से हम दो डबल क्रोशिया फिर बनाएंगे। तो ये एक और ये दो। हमें ध्यान रखना है कि जैसे जैसे लाइन बढ़ती जाएगी हमें हर लाइन में पफ के बीच में जो चेन है वो एक एक चेन बढ़ाते जानी है। और ये जो हमने डबल क्रोशिया बनाई है तो डबल क्रोशिया के पहले ये पफ और डबल क्रोशिया के बीच में जो गैपिंग है उसमें हम दो एक्स्ट्रा डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से लास्ट में भी ये जो पफ और डबल क्रोशिया के बीच गैपिंग है इसमें से दो एक्स्ट्रा डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही हमें इसको आगे भी बीन के कंप्लीट करना है। तो ये वाइट कलर के ऊन से हम एक लाइन कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम ये पिंक कलर के ऊन से एक लाइन बीन कर कंप्लीट कर लेंगे। दो लाइन और बीन कर कंप्लीट करने के बाद अब आप देख सकते हैं ड्रेस का लुक चौकोर शेप में आ गया है चारों तरफ से। मुझे ये छोटे से कान्हा जी के लिए ड्रेस बनानी थी, इसीलिए मैंने घेर की सिर्फ एक दो तीन चार लाइन ही बनाई है। अगर आप बड़े कान्हा जी के लिए ये पोशाक बना रहे हैं तो इसको आगे भी आप और ऐसे ही बीनते जाएं जिससे कि घेर बढ़ती जाएगी। अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है हमें इसको यहीं पे लॉक करना है, तो इसको हम ढीला करके और जो एक्स्ट्रा ऊन है इसमें से निकाल के इसको खींच के टाइट कर लेंगे और एक्स्ट्रा ऊन कट कर लेंगे। यहाँ पीछे की तरफ से जो ओपन वाली साइड है यहाँ पर हमें ये टिप टैप बटन लगा लेना है, जिसे कि कान्हा जी को ड्रेस पहनाकर और पीछे से हम इसको बंद कर लेंगे। अगर आपके पास टिप टैप बटन नहीं हो तो आप इसकी जगह पे हुक या वेलक्रो भी लगा सकते हैं। अब हम कान्हा जी के लिए कैप बनाएंगे। कैप बनाने के लिए हमने पिंक कलर का ऊन ले लिया। सबसे पहले हम एक लूप बनाएंगे और इसमें क्रोशिया को डालकर हुक में ऊन को फंसाकर निकाल के खींच के लॉक कर लेंगे। अब हमें छः चेन बनानी है, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, टोटल छः चेन हमने बना ली है। यहाँ से जो एक्स्ट्रा ऊन है इसको हम कट करके निकाल देंगे। अब ये जो पहली वाली चेन है इसमें हम क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर निकालेंगे। दो फंदे हुए तो इस फंदे को हम इसमें से निकालकर स्लिप स्टिच लगा लेंगे। अब आप देख सकते हैं बीच में एक होल की तरह बन जाएगा। हमें तीन चेन बनानी है, एक दो और ये तीन। हमने तीन चेन बनाई। अब हम क्रोशिया में उनको लेंगे और ये जो होल की तरह है इसमें से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक डबल क्रोशिया हो गई, अब ये दूसरी डबल क्रोशिया हो गई, तीन चार, ऐसे ही हमें टोटल पंद्रह यानी कि फिफ्टीन डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट करनी है। और डबल क्रोशिया बनाने के साथ साथ में हमें देखिए इसको खींच के बीच बीच में ऐसे टाइट भी करते जाना है, जिससे कि आगे भी डबल क्रोशिया बनाने के लिए जगह बनती जाएगी। पंद्रह डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट करने के बाद अब लास्ट में हम इसको स्लिप स्टिच लगाएंगे। तो जो शुरू में हमने तीन चेन बनाई थी उसकी पहली वाली चेन में क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकाल लेंगे। दो फंदे हुए तो इस फंदे को हम इसमें से निकालकर स्लिप स्टिच लगा लेंगे।
तो अब देखिए पूरा सर्कल कंप्लीट हो गया है। अब हमें दो चेन बनानी है। दो चेन बनाने के बाद अब इसके बाद वाली चेन में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो ऐसे क्रोशिया को डालकर उनको फंसा कर निकालेंगे। दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालेंगे। इसी तरीके से हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हम ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। सिंगल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब आप देख सकते हैं इसमें थोड़ी सी गहराई आ जाएगी, जैसा कि कैप में होता है। अब लास्ट में हम इसको स्लिप स्टिच लगाएंगे। तो दो चेन थी जो उसकी पहली वाली चेन में से हम इसको स्लिप स्टिच कर लेंगे। अब हम दो चेन बनाएंगे। फिर से हमें हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट करनी है और लास्ट में स्लिप स्टिच लगा लेना है। ऐसे ही हम टोटल तीन लाइन और बनाएंगे। सिंगल क्रोशिया बनाते हुए तीन लाइन कंप्लीट करने के बाद अब लास्ट में जो एक चेन बची है इसको हमें यहीं पे लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद अब हमें वाइट कलर का ऊन यहीं पे जॉइंट कर लेना है। जहाँ से हमने ऊन को लॉक किया था उसी चेन में से हम यहाँ पे इसको वाइट कलर का ऊन जॉइंट करेंगे। जहाँ से हमने ऊन जॉइंट किया उसी चेन में हम क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर निकाल लेंगे। तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब इसके बाद वाली चेन में से हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, तो ये एक और ये दो। फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और ये दो। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करनी है और लास्ट में इसको भी स्लिप स्टिच लगाकर जॉइंट कर लेना है। दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करके लास्ट में हमने देखिए स्लिप स्टिच लगा के इसको भी जॉइंट कर लिया है। अब कैप कंप्लीट हो गई है। लास्ट में जो एक फंदा बचा है इसको भी हम यहीं पे लॉक कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे laddu gopal जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress और कैप बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.